अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये तुर्क सेट बतालीस डिग्री मैंने सेटिंग की है दो फुट की डिश पर। ये इसको सुई भी लगाई हुई है ताकि पता चल सके कौन सा सेटेलाइट मैं देख रहा हूँ। दो फुट की डिश पर प्रीमियम गोल्ड की एल लगाकर, तो ये है इसका मूविंग स्टैंड। आप देख रहे हैं Aaji Dish Master. मैंने इसको लगा दिया है ट्यूनिंग पर, तो देखते हैं कितने चैनल आते हैं मेरे पास। तुर्क सेट बतालीस डिग्री के यू बैंड की ये सेटेलाइट है और दो फुट की डिश पर आसानी के साथ रिसीव हो जाती है। चैनलों का सिलसिला शुरू हो चुका है और साठ चैनल आ चुके हैं मेरे पास। लोकेशन है मेरी फैसलाबाद, पंजाब, पाकिस्तान। मूविंग स्टैंड लगाने का मकसद सैटेलाइट को आसानी के साथ ढूंढना है और बहुत ही आसानी के साथ सैटेलाइट ढूंढा जाता है। जो भी सैटेलाइट दो फुट की डिश पर रिसीव हो सकता है वो मूविंग स्टैंड पर बहुत ही आसानी के साथ मुझे रिसीव हो जाता है। बहुत ही शानदार कामयाबी के साथ ये स्टैंड मैंने बनाया है और बहुत ही कामयाबी के साथ ये चलता है। आप देख रहे हैं Aaji Dish Master. लोकेशन है मेरी फैसलाबाद, पंजाब, पाकिस्तान। तुर्क सेट बतालीस डिग्री मैंने सेटिंग की है। आज आपके लिए नब्बे चैनल आ चुके हैं और ट्यूनिंग का सिलसिला तकरीबन सत्तर फ़ीसद मुकम्मल हो चुका है। चैनलों का सिलसिला मुकम्मल होता है तो मैं आपको थोड़ी सी इसकी चैनल लिस्ट भी चेक करा दूंगा। वीडियो को दोस्तों लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। नब्बे चैनल मिले हैं मुझे। आज जुमे का रोज़ है। तो ये है, मैंने तमाम को अलग अलग कर लिया है ताकि ये चैनल चालीस डिग्री पर भी मिल जाता है। तुर्क सेट बतालीस डिग्री के यू बैंड की ये सेटेलाइट है और दो फुट की डिश पर आसानी के साथ रिसीव हो जाती है। एल एल बी की पोजीशन तक तकरीबन जो या सेट की है वही इसकी है। या सेट लगाने के बाद अगर आपने तुर्क सेट लगा लिया है तो थोड़ी सी फाइन ट्यूनिंग करनी पड़ती है और ये भी बहुत ही साफ़ और साफ साफ़ सुथरी सेटेलाइट है। आप देख रहे हैं Aaji Dish Master और मैं हूं आपका दोस्त यूनुस हमदम।
ज़्यादातर चैनल इसके ऊपर एचडी हैं और बहुत ही साफ़ सुथरी अच्छी ये सेटेलाइट है। दोस्तों चलते चलते कैमरा स्टैंड में लगा होता है तो ये फोकस छोड़ जाता है, जिसके बारे में मुझे नहीं पता चलता कि ये क्या नुक्स है। आपको अगर पता हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बता दें। एक ही जगह स्टैंड पर रखा होता है लेकिन ये फोकस छोड़ जाता है। ये मोबाइल का नुक्स है या कोई और, अगर कमेंट बॉक्स में आप बता दें तो बहुत मेहरबानी होगी। नब्बे चैनल मिले हैं मुझे दो फुट की डिश पर। ये देखें इस तरह होता है।